हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का मेरे channel civil engineering chapter wise में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे impact test of aggregates. Step by step हम सारे प्रोसेस को देखेंगे, इसके साथ ही साथ हम रीडिंग को भी डिस्कस करेंगे, इसकी रीडिंग कैसे हम ले सकते हैं। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ऑब्जेक्ट, इसमें हमारा जो मेन एम होता है उसमें हम एग्रीगेट की जो इम्पैक्ट वैल्यू है उसको फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। रोड पे जो हम एग्रीगेट का यूज़ करते हैं उस पे इम्पैक्ट की जो वैल्यू है वो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, इस टेस्ट के थ्रू हम फाइंड आउट करेंगे। अगर आखिरकार हम इस टेस्ट को करते क्यों हैं, why this test is conducted, इसको हम करते क्यों हैं, ये आप फिगर में देख सकते हैं। एक टायर है जो कि एक व्हीकल का टायर है और उस पूरे के पूरे व्हीकल का जो लोड होता है, जो उसमें भार होता है, उसका जो इम्पैक्ट हमारे Aggregates पे होता है, तो उस पर जो इम्पैक्ट की वजह से वो टूटता है या नहीं टूटता है, तो वो हम चेक करते हैं इस टेस्ट के थ्रू। ओके, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आपका इसका बेनिफिट ले सके। वाई दिस टेस्ट कंडक्ट, इसको हम करते क्यों हैं? This test is conducted to find out toughness value of aggregate. Toughness value जो रोड एग्रीगेट की है उसको हम फाइंड आउट करने के लिए इसको करते हैं। Toughness is the property of material to resist impact. जो भार की वजह से, जो उसके लोड की वजह से इम्पैक्ट होता है हमारे रोड एग्रीगेट पे, तो उसको हम टफनेस बोलते हैं। ठीक है। Due to traffic loads the road stone are subjected to the impact and there is possibility of road break into the smaller pieces. जो हमारा ट्रैफिक लोड होता है उसकी वजह से हमारा जो एग्रीगेट है वो छोटे पीसेस में टूट सकता है। Okay, the road stone should therefore be tough enough to resist fracture under impact. तो हमारा जो एग्रीगेट है वो हमारा ऐसा होना चाहिए कि रोड का जो लोड उस पर गिरेगा, ट्रैफिक का जो लोड उस पर आता है, तो उसके इम्पैक्ट से वो टूटे ना, तो ऐसा हमारा एग्रीगेट होना चाहिए। This test is design to evaluate the toughness of the stone. तो इस टेस्ट से हम उसकी टफनेस वैल्यू को ही फाइंड आउट करते हैं। ओके, ये देखिए अपरेटस। अपरेटस में फर्स्ट हमारा जो आता है वो इम्पैक्ट टेस्ट मशीन होती है। इम्पैक्ट टेस्ट मशीन हमारी ये है, आप देख सकते हैं। सबसे नीचे हमारी बेस प्लेट होती है, उसके ऊपर एक कप होता है जो डिटैचेबल होता है, इसको हम यहाँ से हटा भी सकते हैं, दोबारा इसमें प्लेस भी कर सकते हैं। उसके ऊपर हमारे एक सर्कुलर शेप का हैमर होता है और ये हैंडल होते हैं जिससे हम हैमर को ऊपर उठाते हैं। ठीक है, एक लॉक पिन होता है जो कि इसका लॉकिंग अरेंजमेंट होता है, ये आप देख सकते हैं lock pin. Impact testing machine, it consist of a metal base plate, इसमें मेटल की एक बेस प्लेट होती है, a detachable cylindrical steel cup of internal diameter 10.2 centimetre. जो हमारा कप है उसका इंटरनल डायमीटर हमारा होता है 10.2 सेंटीमीटर का और उसकी डेप्थ जो होती है वो हमारी होती है 5 सेंटीमीटर। ओके, और जो मेटल हैमर है उसकी वेट होती है हमारी 13.5 से 14 केजी। ओके, 13.5 से 14 केजी उसका भार होता है। Having the lower end cylindrical, उसका लोअर जो एंड होता है वो सिलेंड्रिकल होता है और उसका भी डायमीटर हमारा 10 सेंटीमीटर का होता है और उसकी लंबाई हमारी होती है 5 सेंटीमीटर की। ओके, इसमें एक लॉकिंग अरेंजमेंट भी होता है जैसा कि अभी हमने दिखाया था, और उसको हम अरे ऐसे अरेंज करके छोड़ सकते हैं ताकि उसकी हाइट हमारी जो होगी लोअर एंड की हैमर की वो 38 सेंटीमीटर की हो। Okay, the height of fall being adjustable, जो हाइट है उसको एडजस्ट भी कर सकते हैं हम 0.5 सेंटीमीटर तक। ओके, तो ये था हमारा हैमर और ऊपर से गिरने की इसकी height, impact test machine. Okay, अब है टैम्पिंग रोड। टैम्पिंग रोड क्या होती है? ये हमारी एक मेटल की रोड होती है, सर्कुलर क्रॉस सेक्शन इसका होता है, एक सेंटीमीटर का इसका डायमीटर है और लंबाई में ये 23 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है, 20 सेंटीमीटर लॉन्ग। ओके, ये हमारा आप देख सकते हैं फिगर में कप है और ये हमारा टैम्पिंग रोड। नेक्स्ट अब देखते हैं सीव। सीव हमारी इसमें काफ़ी टाइप की होती हैं, काफ़ी अलग अलग साइज़ की होती हैं। ये जैसे आप देख सकते हैं 80 सेंटीमीटर की, 40 सेंटीमीटर की, 20 सेंटीमीटर की, 10 सेंटीमीटर की, ये अलग अलग हमारी सीव होती है, माइक्रोन्स में भी होती हैं। जैसे आप इस फिगर में देख सकते हैं तो इस सीव का साइज़ है 2.36 एम एम। ओके, तो ये सभी I S जो स्पेसिफाइड है उसके डिज़ाइन पे ही आधारित है और हमें इस प्रैक्टिकल के लिए जो हमारे सीव की ज़रूरत होती है वो हमें चाहिए 12.5 एम एम, 10 एम एम और 2.36 एम एम। ये तीन सीव की हमें इस टेस्ट में ज़रूरत होती है। आप देख सकते हैं ये तीन टाइप की सीव, ये हमारी 12.5 एम एम की सीव, ये 10 एम एम की सीव और ये 2.36 एम एम की सीव। ओके, इनका हम यूज़ करेंगे प्रैक्टिकल में। फिर है बैलेंस। बैलेंस क्या होता है? जो हमारी वेइंग मशीन होती है जिसके हम वेट को मेज़र करते हैं तो वो हमारी होती है बैलेंस। ये आप देख सकते हैं फिगर में, इसमें हम एग्रीगेट का वेट को कैलकुलेट करेंगे। इसकी जो वेट मेजरिंग कैपेसिटी है वो 500 ग्राम से कम नहीं होनी चाहिए, 500 ग्राम्स, और इसकी एक्यूरेसी होनी चाहिए 0.1 ग्राम। ओके, इसमें ओवन की भी ज़रूरत होती है। ओवन से हम क्या करते हैं, जो हमारा एग्रीगेट होता है उसको हम गर्म करते हैं ताकि उसमें जो भी मॉइस्चर कंटेंट है और जो उसमें वेट में इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट कर सकता है, तो उस मॉइस्चर कंटेंट को हम इसमें रिमूव करने के लिए अवन का भी इसमें यूज़ करते हैं। आप देख सकते हैं ये हमारा अवन है। ओके, नेक्स्ट, अब आता है हमारा प्रोसीजर। अब हम टेस्ट को प्रोसीजर, टेस्ट प्रोसीजर को परफॉर्म करते हैं। कैसे कैसे करते हैं? फर्स्ट स्टेप हमारा जो होता है उसमें क्या करते हैं, Aggregates हम लेते हैं और उसको 12.5 mm की सीव से पास करते हैं और जो एग्रीगेट हमारा 12.5 mm की सीव से पास हो जाए और 10 mm की सीव पे रिटेन हो जाए, उसको हम चार घंटे के लिए, फोर आवर्स के लिए अवन में गर्म करते हैं, अवन में उसमें हीट करते हैं, जो कि टेम्परेचर हमारा होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से वन वन जीरो डिग्री सेल्सियस, यानी कि एक सौ दस डिग्री सेल्सियस तक उसका टेम्परेचर हम सेट करके चार घंटे के लिए उस एग्रीगेट को गर्म करते हैं, ताकि उसमें जितना भी मॉइस्चर कंटेंट है वो सभी उसमें से निकल जाए। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होता है, measure the weight of empty cup. Empty जो हमारा कप है, ये देखिए इस कप का हमने वेट कर लिया, जो कि हमारा आया है सिक्स सेवन एट ग्राम, छः सौ अठहत्तर ग्राम हमारा इसका वेट आया है। Next step, the aggregates are filled up to one third full of the cylindrical cup. अब हमें एग्रीगेट को कप में डालना है एक बटे तीन हाइट तक। ये देखिए फर्स्ट हमने डाला एक बटे तीन की हाइट तक, फिर इसको अच्छे से टैम्प किया टैम्पिंग रोड से। टैम्पिंग हम करेंगे 25 ब्लोज करेंगे, फिर हम वन थर्ड दोबारा भरेंगे। ये हमारा सेकंड स्टेप है। इसको हम दोबारा से 25 बार टैम्प करेंगे, फिर इसमें हम एग्रीगेट डालेंगे, इसको कंप्लीट फुल करेंगे और फिर से हम टैम्प करेंगे टैम्पिंग रोड से। और ये टैम्पिंग रोड ये आप देख सकते हैं, और ये है हमारे lab instructor mister Naresh ji, ये इस टेस्ट में हेल्प कर रहे हैं हमारे साथ। नेक्स्ट स्टेप हमारा है एग्रीगेट के साथ हम इसका वेट दोबारा से करेंगे, weight of aggregate and cup. अब ये देखिए दोनों के साथ इसका वेट बढ़ जाता है 995.5 ग्राम। ओके, ये हमारा स्टेप फोर था। अब नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, हमने कप को लिया और इसको बेस प्लेट पे होल्डिंग स्क्रू की मदद से अच्छे से यहाँ पे फिक्स कर दिया। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ये होल्डिंग स्क्रू हटा हुआ है, डिटैच किया गया है और अब इसको हमने कप के साथ अटैच कर दिया है और इसको अच्छे से टाइट कर दिया है ताकि जो हमारा कप है ये मूव ना कर पाए जब इस पर कोई भी इम्पैक्ट आए। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप हमारा जो है, अब हम क्या करेंगे, hammer is raised until its lower face is 38 centimetre above the upper surface of aggregate. Aggregate से, एग्रीगेट का जो अपर सरफेस है उससे जो हमारा हैमर का लोअर एज है उसकी डिस्टेंस 38 सेंटीमीटर की होनी चाहिए और इस पर हम 15 बार ब्लोज करेंगे, ऊपर से हैमर को इस पर गिराएंगे। देखते हैं कैसे।
ये देखिए हमने लॉकिंग जो पिन है, लॉकिंग अरेंजमेंट को हटा दिया यहाँ से, और ये देखिए, ये देखिए इसमें जो 13.5 से और 14 केजी का जो इसमें वेट है उसकी वजह से ये इस पर इम्पैक्ट डालेगा, काफ़ी भारी होता है ये भी, और उसकी वजह से हमारा जो एग्रीगेट है वो क्रश होना स्टार्ट हो जाएगा। अब ये टेस्ट परफॉर्म हो चुका है। अब इसको हम लॉक कर देंगे ऊपर जाके। ओके, अब हमने क्या किया, जितना भी क्रश एग्रीगेट है ये हमने ले लिया है। अब इसको हमने 2.36 mm की सीव पे इसको हम सीव कर लेंगे। ये हमने सीव में डाल दिया है। नीचे जो हमारा पैन है ये एम्प्टी पैन है, इसमें जितना भी हमारा क्रश्ड मटेरियल है वो छन के नीचे आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये स्क्रीनिंग है, जितना भी डस्ट पार्टिकल, जितना भी क्रश्ड मटेरियल है वो सारा हमारा छलनी से निकल के सीव होके हमारा इस पैन में आ चुका है। अब हम वेट करेंगे। ये हमारा टोटल वेट था जब स्क्रीन और हमारा पेन का, और ये हमारा एम्प्टी पेन का, खाली पेन का हमारा वेट है। आप देख सकते हैं इसमें कुछ इंक्रीमेंट हो चुका है। अब नेक्स्ट हमारा आता है कैलकुलेशन। कैलकुलेशन में हम क्या करेंगे, वेट ऑफ एग्रीगेट, हमारा एग्रीगेट है उसका वेट हमारा कितना था ओवन ड्राई के बाद, हमारा जो टोटल वेट है वो है डब्ल्यू वन से हमने इसको रिप्रेजेंट किया है। Weight of aggregate and cup, जो हमारा टोटल वेट है उसमें से हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया है वेट ऑफ एम्प्टी कप, खाली कप का वेट हमने उसमें से निकाल दिया है, तो टोटल वेट हमारा जो बचेगा वो हमारा एग्रीगेट का बचेगा। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा दोनों का कंबाइन वेट था, एग्रीगेट का प्लस कप का, और खाली कप का हमारा वेट था ये। हमने जब इसको माइनस किया तो ये हमारी वैल्यू आ गई 317.5 ग्राम्स। ओके, सेकंड स्टेप हमारा आएगा डब्ल्यू टू फाइंड आउट करने का। डब्ल्यू टू क्या होता है, वेट ऑफ क्रश्ड एग्रीगेट, जितने भी क्रश हुआ एग्रीगेट है उसका वेट, और उसको हम स्क्रीनिंग्स भी बोलते हैं, तो उसका वेट होता है हमारा डब्ल्यू टू से हमने इसको रिप्रेजेंट किया है। Weight of pan plus screens, जो भी स्क्रीनिंग है उसका और पेन का combined weight minus weight of empty pan, empty pan का जो वेट है उसको हमने इसमें से माइनस कर दिया, तो हमारा जो वेट आया वो 20.5 ग्राम्स आया। अब है इम्पैक्ट वैल्यू, हम इन परसेंटेज में हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, वेट ऑफ स्क्रीन यानी कि W two divide by weight of aggregate W one into 100। अब हम जब इसको कैलकुलेट करते हैं तो हमारी वैल्यू आती है 6.45%। Okay, result, the calculated impact value of aggregate is 6.45%, so it is exceptionally strong. अब ये एक्सेप्शनली स्ट्रॉन्ग हमें कैसे पता लगा, ये हम इस टेबल से देखेंगे। ओके, एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू अगर 10% से कम हमारी वैल्यू आती है तो हमारा जो एग्रीगेट होगा वो एक्सेप्शनली स्ट्रॉन्ग होगा, काफ़ी ज़्यादा मजबूत होगा। ओके, जब इसकी वैल्यू 10 से 20% होगा, 10 से 20% होगा, तब ये स्ट्रॉन्ग कैटेगरी में होगा। जब इसकी वैल्यू 20 टू 30% की होगी तब ये हमारा होगा satisfactory for road surfacing, road surfacing के लिए सेटिस्फैक्ट्री होगा। अगर इसकी वैल्यू 35% से ज़्यादा आती है तो ये वीक है, कमज़ोर है रोड सरफेसिंग के लिए। ओके, तो ये था हमारा टेस्ट, हमारा फाइनल रिजल्ट। ओके, तो ये था हमारा टेस्ट। उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर कीजिए, मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ शेयर कीजिए और मेरी हर एक वीडियो को लाइक भी कीजिए ताकि मुझे कुछ मोटिवेशन मिल सके और मैं आपके लिए नई नई वीडियो लेके आ सकूं। Thank you for watching, have a good day.